हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं Adani wilmar के स्टॉक के बारे में। Adani wilmar में सबसे बढ़िया बात दोस्तों जो आज होती हुई देखने को मिली है वो 400 रुपीज़ के देखिए स्टॉक आज पार जाता हुआ देखने को मिला है, प्लस क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली है। कल भी चार सौ रुपये के पार चला गया था बट कल क्लोजिंग नहीं आ पाई थी। और आज अगर आप देखेंगे हुआ क्या है, क्लोजिंग आपको आती हुई देखने को मिली है जो सबसे इंपॉर्टेंट था, और वो दोस्तों यहाँ पर अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंस रखती है, बिकॉज क्लोजिंग अगर आप देखेंगे तो लगातार आती हुई देखने को नहीं मिल पा रही थी, बट आज क्लोजिंग आती हुई देखने को मिल चुकी है। लेकिन यहाँ पर जो है फ्रेंड्स पूरा एक एफएमसीजी सेक्टर एक बहुत बड़ा काम करने आ रहा है, बहुत बड़ा फैसला लेने जा रहा है जो डेफिनेटली काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। और कुछ खबरें हैं जो देखिए Adani wilmar से रिलेटेड है, तो वीडियो को काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है तो ज़रूर पूरा देखिएगा। दोस्तों चैनल से पहली बार अगर आप जुड़े हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। बात करेंगे इस वीडियो में पच्चीस मार्च के, चौबीस मार्च के नहीं, पच्चीस मार्च के टारगेट के बारे में। तो फ्रेंड्स देखिए आज का दिन Adani wilmar के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट था। इंपॉर्टेंट क्यों? क्योंकि आज अगर आप देखेंगे तो बाजार में कोई मोमेंटम नहीं था, उसके बावजूद स्टॉक के अंदर अगर आप देखेंगे तो लगातार एक तेज़ी सॉर्ट ऑफ चीज़ बनी रही और स्टॉक लगातार अगर आप देखेंगे तो आज चार सौ रुपये के ऊपर आपको यहाँ पे ट्रैवल कर रहा था। चार सौ पाँच रुपये का एक, अगर आप देखेंगे एक जोन था जिसके आसपास देखिए लगातार कंसोलिडेट कर रहा था और स्टॉक उसके बाद आपको ऊपर भी जाता हुआ देखने को मिला, जो अपने आप में देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। आज अगर आप देखते हैं ओपन जहाँ पे होता हुआ देखने को मिला वो 397 था, उसके बाद एक लो बना 395 का, बट उसके बाद तेज़ी से अगर आप देखेंगे तो स्टॉक 395 के नीचे नहीं गया। अब 395 का इंपॉर्टेंस समझिए, 395 का अपना एक इंपॉर्टेंस है क्योंकि लगातार अगर आप मैं अगर आप वीडियो में देख रहे होंगे तो आपको मैं एक बात कहता कि 395 से 400 एक ऐसा जोन है जो रेजिस्टेंस जोन है, और अब दोस्तों ये रेजिस्टेंस जो जोन है वो अब आपके लिए सपोर्ट जोन के तौर पर काम करता हुआ देखने को मिलेगा और इसी सपोर्ट से दोस्तों स्टॉक हो सकता है कि बार बार रीट्रेस करता हुआ देखने को मिले। और आगे बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले अभी हम नजर डाल लेते हैं इसकी आज की वॉल्यूम्स के ऊपर। तो फ्रेंड्स देखिए Adani wilmar में आपने आज साफ साफ देखा है कि जिस प्रकार की वॉल्यूम आती हुई देखने को मिली है वो ठीक है, एक करोड़ सोलह लाख की वॉल्यूम आई है, कल से तो कम है, लेकिन अच्छी बात क्या है कि देखिए जो क्लोजिंग आई है वो आपको 400 प्लस आती हुई देखने को मिली है। क्लोजिंग दोस्तों जो एक्चुअल आती हुई देखने को मिली है वो चार सौ सात रुपये दस पैसे पे आती हुई देखने को मिली है एंड इस पर देखिए स्टॉक ने क्लोजिंग दिया है। डिलीवरी की बात करूँ तो देखिए डिलीवरी जो आती हुई देखने को मिली आज के जोन सेशन में वो करीबन 28% की है। डिलीवरी भी ठीक रहती हुई देखने को मिल रही है, लेकिन यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज़ है कि जिस प्रकार से दोस्तों आज स्टॉक में बढ़ोतरी हुई है, हमको कल इंपॉर्टेंटली ये देखना पड़ेगा कि किस प्रकार से कल अगर स्टॉक बढ़ता है तो चार सौ पंद्रह रुपये के ऊपर टिक पाता है या नहीं टिक पाता है और फिर चार सौ बीस रुपये के जोन में जाता हुआ देखने को मिलता है या नहीं मिलता है, ये डेफिनेटली क्लोजली वॉच करना पड़ेगा। और अदरवाइज अगर देखिए कल नहीं क्रॉस करता है तो डेफिनेटली अगले हफ्ते का ही वेट करेंगे, बिकॉज कल आपको देखने को मिलेगा आखिरी ट्रेडिंग डे है और कल आपको मार्केट इसका बंद होता हुआ देखने को मिलेगा। अब फ्रेंड्स सबसे पहले कुछ खबरें हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि वो रशिया और यूक्रेन से रिलेटेड है। क्या खबर निकल के आई है, चलिए सबसे पहले उसके ऊपर नजर डाल लेते हैं।
तो फ्रेंड्स देखिए खबर क्या निकल के आई है, Russia Ukraine war, FMCG firms prepare to take steep price hikes. अब आपको देखने को मिलने वाला है कि देखिए यहाँ पे जो कंपनीज है, जो एफएमसीजी कंपनीज है, वो स्टीप प्राइस हाइक्स को अब अनाउंसमेंट करती हुई देखने को मिलेगी। क्योंकि अगर आप देखेंगे जो वॉर है वो इतना ज़्यादा चलता हुआ देखने को मिला कि किसी ने सोचा नहीं था। और वॉर दोस्तों जब इतना चलता हुआ देखने को मिलेगा तो हर एक एफएमसीजी कंपनी को इफेक्ट पड़ता हुआ देखने को मिलता है, because Ukraine जो है वो एफएमसीजी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट कंट्री है। रशिया भी है लेकिन मोस्टली यूक्रेन है। जैसे हम आपको बताइए कि एडिबल ऑयल सबसे इंपॉर्टेंट बात, 80% ऑफ एडिबल ऑयल अगर आप देखेंगे जो होता है वो वहाँ से आता हुआ देखने को मिलता है, सोयाबीन वाला। एंड उसके बाद अगर आप देखते हैं तो वो तो बंद हो ही चुका है। तो एक बहुत बड़ा मार पड़ता हुआ देखने को मिल रहा है एफएमसीजी कंपनीज को, because वो बंद होता हुआ देखने को मिल चुका है। सप्लाई चेन लगातार देखिए यहाँ पे डिसरप्शन चल रही थी कोविड नाइन्टीन की वजह से, लेकिन अब ऑनगोइंग रशिया यूक्रेन वॉर ने और भी चीज़ों को दोस्तों यहाँ पे बुरा कर दिया है। इससे रिजल्ट क्या हो रहा है कि देखिए जो लगातार है कमोडिटीज़ की प्राइसेस वो शूटअप करती हुई देखने को मिल रही है। एफएमसीजी कंपनीज को अब कोई ऑप्शन नहीं बचा है और अपनी प्राइसेस को बढ़ाना पड़ेगा। लेकिन ऐसा नहीं कि इससे कंपनीज को फ़ायदा होगा। तो ये कंपनी प्राइस हाइक क्यों कर रही है? Because company को खुद को महंगा मिल रहा है। तो ये कह सकते हैं टिक फॉर टैक वाली बात है। ये ठीक है, कंपनी देखिए हो सकता है कि थोड़ा बहुत और प्राइस बढ़ा दे, उससे प्रॉफिट बढ़ जाए, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि देखिए इससे बहुत बड़ा इफेक्ट नहीं पड़ने वाला है। लेकिन यही है कि शॉर्ट टर्म में अगर आप देखेंगे तो लगातार अगर प्राइसेस बढ़ती हुई देखने को मिलती है तो जो स्टॉक्स हैं उनके अंदर मूव ज़रूर आता हुआ देखने को मिलेगा। और मुझे लगता है कि देखिए Adani wilmar का स्टॉक ज़्यादातर बढ़ क्यों रहा है वो इसी कारण से। एक तो यही है कि देखिए कंपनी एक्विजिशन कर रही है, कंपनी लगातार नई मिल्स को खरीद रही है ताकि अपना प्रोडक्शन बढ़ा सके, ताकि अपने आप को एक्सपांड कर सके, वो तो एक बहुत बड़ा रीज़न है ही है। लेकिन दूसरी बात दोस्तों जो मुझे लगता है कि वो यही कि अब प्राइसेस हाइक हो सकता है, जिसके कारण कह सकते हैं कि देखिए मार्केट में आपको जो F M C G stocks है उनके अंदर तेज़ी बनती हुई देखने को मिले। और ये जो प्राइस हाइक है यहाँ पे माना जा रहा है कि ये करीबन क्यूमुलेटिव रहेगी, करीबन छः से बारह मंथ को देख देख नज़रिया से देखिए बढ़ाया जाएगा। तो ये बात निकल के आई है। और तो कुछ कहाँ तो देखिए देखिए जो बिस्किट्स मेजर है पार्ले प्रोडक्ट्स, वहाँ पे भी देखिए आपको टेन टू फिफ्टीन परसेंट बढ़ता हुआ देखने को मिलता, वो इसलिए बढ़ा था because of inflation. लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो प्राइस जो है वो आपको और भी बढ़ती हुई देखने को मिलने वाली है। तो ये बात तैयार आप रहिएगा। एक और Adani wilmar को रिलेटेड बड़ी खबर है, क्या खबर है चलिए इसके ऊपर भी नजर डाल लेते हैं। तो देखिए जब से कंपनी ने अनाउंसमेंट किया है उस मिल को खरीदने का, तब से देखिए जो रिपोर्ट्स है वो लगातार आते हुए देखने को मिल गई है। और याद रखिएगा Adani wilmar इंडिया की सेकंड लार्जेस्ट एफएमसीजी फर्म है, second largest FMCG firm. Adani Wilmar ने देखिए सबको सब्सक्राइब सब सरप्राइज तो किया ही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन जिस प्रकार से एक्सपांशन प्लान कंपनी के यहाँ पे आते हुए देखने को मिल रहा है, अगर अभी आप देखेंगे फ्रेंड्स एफएमसीजी फर्म्स जो है वो बहुत तेज़ी से अपने आप को बढ़ाने की कोशिश कर रही है। अभी अगर आप देखेंगे रुचि सोया का एफपीओ क्यों खुला है, ताकि कंपनी अपने आप को एक्सपांड कर सके। और ये लगातार अगर आप देखेंगे तो अब हर एक कंपनी करती हुई देखने को मिलेगी धीरे धीरे, इसके अंदर कोई डाउट नहीं है। और यहाँ पर अगर आप देखते हैं Adani wilmar आने वाले दिनों के अंदर कोई फंड रेस की खबर निकल के आए या फिर और कुछ एक्विजिशंस की खबर निकल के आए तो ज़्यादा देखिए हैरान होने वाली बात नहीं है, because अब कंपनीज को ये करना पड़ेगा। सबसे अच्छी बात Adani wilmar की मुझे जो लगती है देखिए प्राइसिंग सही है।
प्राइसिंग ये सही आपको देखने को मिलती है, ज़्यादा कोई महंगा नज़र नहीं आता ये स्टॉक। और मैंने आपको पहले भी कह रखा है कि देखिए ये कंपनी ऐसी है जिसको थोड़ा सा आपको लंबे समय के लिए होल्ड करना पड़ेगा। लंबे समय के लिए आप होल्ड करेंगे तो ये बहुत बढ़िया पैसा कमा के देके जाएगा। अब देखिए with a refining capacity of 2500 tons per day the plant is already one of the largest edible oil giant. Edible oil के अंदर देखिए Adani wilmar जो है वो नंबर वन है, इसके अंदर कोई डाउट नहीं है और अभी भी बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, इसके अंदर भी कोई डाउट नहीं है। तो जो खबरें निकल के आ रही है वो सारी पॉजिटिव नज़र आ रही है और मुझे लगता है कि Adani wilmar के अंदर आप बिल्कुल फोकस करना चाहिए कि कैसे लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है। अब बात करते हैं दोस्तों कल के target के बारे में, एक बार स्टॉक का चार्ट देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स, अगर आज Adani wilmar का चार्ट देखें तो आपको साफ-साफ देखने को मिलेगा कि आज जो एक आपको ओपनिंग मिली वो बढ़िया ओपनिंग थी, उसके बाद स्टॉक काफ़ी तेज़ी से ऊपर गया। लेकिन आज भी अगर आप देखेंगे तो ये वाला जो जोन था 415 वाला, वहाँ पे स्टॉक के अंदर प्रॉफिट बुकिंग बनी। फिर प्रॉफिट बुकिंग के बाद धीरे धीरे कंसोलिडेट किया है। अभी भी अगर आप देखेंगे तो स्टॉक एक जोन के आसपास है और एक फॉर्मेशन जो क्रिएट हो रहा है वो यही है कि देखिए चार सौ दस रुपये के ऊपर क्लोजिंग नहीं आई है। चार सौ दस रुपये के ऊपर निकलने की जिस बार भी कोशिश की है, अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट बुकिंग आई है, एक बार यहाँ पे और एक बार यहाँ पे, दोनों पास पास ही है। तो चार सौ दस रुपये का जोन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, लेकिन मुझे लगता है कि जो एट द एंड सबसे बड़ा हर्डल है वो है चार सौ पंद्रह, चार सौ बीस रुपये का। ये जो जोन है फ्रेंड्स, ये उस जोन की तरह काम करेगा जो थ्री नाइन्टी फाइव से फोर हंड्रेड वाला है। और इस जोन को जैसे क्रॉस कर दिया, आप समझ लीजिए यहाँ पर आपको चार सौ तीस, चार सौ चालीस, चार सौ पचास बिल्कुल शॉर्ट टर्म में आते हुए देखने को मिल जाएंगे। तो अभी क्लो मुझे लगता है कि क्लोज है, वेट एंड वॉच करना चाहिए, जिनके पास है होल्ड करिए। फ्रेश पोजीशंस लेने की सलाह इसलिए दूंगा बिकॉज स्टॉक थोड़ा चल चुका है, तो हो सकता है प्रॉफिट बुकिंग कभी भी बन जाए। इसलिए देखिए यहाँ पे अभी आपको कोई ओवरनाइट रिस्क भी आपको मैं नहीं दूंगा बिकॉज कल कल मार्केट खुला है, उसके बाद मार्केट बंद हो जाएगा, तो फिर वहाँ पे दो दिन हमको कोई फालतू का मतलब नहीं है। तो ट्रेडिंग पोजीशन वैसे देखिए बनाने का कोई सेंस नहीं है। तो अगर आपको यहाँ पे लेना ही है तो लॉन्ग टर्म के लिए डेफिनेटली आप रिकमेंड, अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको रिकमेंड कर सकता हूँ। तो होल्ड करना है इसको, पेशेंस रखना है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से नए जुड़े हो तो सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.